आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। तेलंगाना में चुनाव प्रचार के दौरान BRS सांसद के पेट में मारा चाकू,सिद्दीपेट की घटना। चुप्पी से साफ पता चलता है कांग्रेस उनका समर्थन कर रही। केरल बम विस्फोट पर अनुराग ठाकुर ने राहुल गांधी पर कसा तंज। इजराइल ने गाजा को खुली जेल बना दिया, भारत ने यूएन में नहीं दिया वोट तो भड़की सोनिया गांधी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। तेलंगाना में चुनाव प्रचार के दौरान BRS सांसद के पेट में मारा चाकू,सिद्दीपेट की घटना। तेलंगाना विधानसभा चुनाव के प्रचार के बीच सत्तारूढ़ दल भारत रा-, राष्ट्र समिति BRS सांसद कोटा प्रभाकर रेड्डी को सिद्दीपेट में उनके अभियान के दौरान एक अज्ञात व्यक्ति ने पेट में चाकू मार दिया। इस हमले में सांसद कोटा प्रभाकर रेड्डी सुरक्षित है। घटना दौलताबाद मंडल के सुरमपल्ली गांव में हुई। सिद्दीपेट कमिश्नर एन श्वेता के मुताबिक उन्हें गजवेल में रेफर कर दिया गया है। कथित आरोपी हिरासत में है, हम मामले की जांच कर रहे हैं। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। चुप्पी से साफ पता चलता है कि कांग्रेस उनका समर्थन कर रही है। केरल बम विस्फोट पर अनुराग ठाकुर ने राहुल गांधी पर कसा तंज। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर कहते हैं, मैं केरल में बम विस्फोट की घटना की निंदा करता हूं। राहुल गांधी जो राज्य से सांसद है कि चुप्पी से साफ पता चलता है कि कांग्रेस चुपचाप उनका समर्थन कर रही है। आखिरकार ये कौन लोग हैं जो बाहर से आकर यहाँ अराजकता फैलाना चाहती है? कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी चुपचाप इनका समर्थन कर रही है और इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही है। बता दें कि केरल के कमलिशेरी में ईसाई समुदाय के एक सम्मेलन केंद्र में रविवार सुबह हुए धमाके में दो महिलाओं की मौत हो गई। इस दौरान इक्यावन लोग घायल हुए हैं। कुछ घायलों की हालत गंभीर है। कलमशेरी में ईसाई समुदाय के एक सम्मेलन केंद्र में उस वक्त हमला हुआ जब ईसाई सम्मेलन की मीटिंग चालू थी, जब सैकड़ों लोग तीन दिवसीय प्रार्थना सभा के समापन अवसर पर एकत्रित हुए थे। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। इजराइल ने गाजा को खुली जेल बना दिया, भारत ने यूएन में नहीं दिया वोट तो भड़की सोनिया गांधी। कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने संयुक्त राष्ट्र में इजराइल में संघर्ष विराम के आह्वान पर भारत के मतदान में शामिल नहीं होने पर भारत की निंदा की। सोनिया गांधी ने कहा कि इजराइल और फलस्तीनी के मुद्दे पर कांग्रेस का रुख वर्षों से एक जैसा रहा है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में लाए गए उस प्रस्ताव की वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया जो गाजा में नागरिकों की सुरक्षा और मानवीय कदमों को जारी रखने की वचनबद्धता के समर्थन में था। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के रुख पर भड़कते हुए सोनिया गांधी ने कहा कि कांग्रेस मतदान में शामिल नहीं होने का कड़ा विरोध करती है। सोनिया गांधी ने कहा कि फलस्तीन के लोगों से इजराइल उस हमले का बदला ले रहा है जिसने उनका मतलब नहीं, जिससे उनका मतलब नहीं है। इजराइल ने गाजा पट्टी को डेढ़ दशक से खुली जेल बना दिया है। इस वक्त मानवता की परीक्षा हो रही है। सोनिया गांधी ने यह बात द हिंदू में एक संपादकीय लेख में लिखा है। सोनिया गांधी ने संपादकीय लेख में लिखा, कुछ शरारती सुझावों के विपरीत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थिति लंबे समय से चली आ रही है। सिद्धांत यह है कि फलस्तीन के संप्रभु स्वतंत्र व्यवहार और सुरक्षित राज्य के लिए सीधी बातचीत का समर्थन करना है। सोनिया गांधी ने कहा कि कांग्रेस ने हमास के हमलों की स्पष्ट रूप से आलोचना की है। उन्होंने यह भी कहा है कि मानवता इम्तिहान के दौर से गुजर रही है। सोनिया गांधी ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि कई प्रभावशाली देश पूरी तरह से पक्षपातपूर्वक व्यवहार कर रहे हैं, जबकि उन्हें युद्धों को समाप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। सबसे ऊंची और सबसे शक्तिशाली आवाजें सैन्य गतिविधि की समाप्ति के लिए होनी चाहिए, अन्यथा ऐसे ही जारी रहेगा और किसी के लिए भी मुश्किल बना देगा। आने वाले लंबे समय तक क्षेत्र में शांति बनाए रखने के लिए जंग का खत्म होना जरूरी है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store M N S news T S download करें। इस साइट ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWSTV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।